नारियल चटनी तो आपने बहुत खाई होगी। आज हम बनाएंगे साउथ की फेमस lauki chutney और आप इसे एंजॉय कर सकते हैं इडली और डोसा के साथ। सबसे पहले एक कढ़ाई में आप गरम करें ऑयल और उसके बाद आप उसमें डालें urad dal, roasted chana dal, साबुत धनिया, राई और उसी के साथ जीरा। अभी हमें इसे कुक करना है एक से दो मिनट ताकि जो दालें हैं हमारी उसमें हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आए। ये बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देंगी हमारी इस चटनी में। तो आप देखें दाल हमारी परफेक्टली कुक हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन और उसी के साथ ड्राइड रेड चिलीज। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप इसे स्किप कर दें। इसे हम भुनेंगे फिर से एक मिनट तक। आप इस recipe को कौन सी सिटी या कंट्री से देख रहे हैं मुझे लिखकर ज़रूर बताएं। इसी के साथ हमने डाले हैं लंबे कटे प्याज और हमें इसे भुनना है दो से तीन मिनट ताकि ये हल्के ट्रांसलूसेंट हो जाएं। हमें इसे ओवरकुक नहीं करना। तो आप देखें प्याज हमारे इस पॉइंट पे कुक हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर और उसी के साथ नमक। टमाटर जब भी कुक करें नमक ज़रूर डालें, उससे टमाटर आपके जल्दी कुक हो जाएंगे। अब हम इसे पकाएंगे ढक के तीन से चार मिनट ताकि जो टमेटोज़ हैं वो परफेक्टली सॉफ्ट हो जाएं। आप देखें टमाटर हमारे अच्छे से कुक हो चुके हैं। हमें यही टेक्सचर इसका चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे lauki या फिर दूधी। जी हाँ, lauki वो मज़ेदार इंग्रेडिएंट है जो इस चटनी का टेस्ट बहुत ही बढ़ा देगा। उसी के साथ मैंने डाला है हरा धनिया और इमली और अभी हमें इसे पकाना है चार से पाँच मिनट ताकि जो lauki है वो हमारी सॉफ्ट हो जाए। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें, I promise आपको ये recipe बहुत अच्छी लगेगी। तो आप देखें lauki को मैंने यहाँ कुक कर लिया है और ये अब बिल्कुल परफेक्ट लग रही है। अब हम इसे कम्प्लीटली ठंडा करेंगे, उसके बाद हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो मैंने सारे मिक्सचर को ट्रांसफ़र कर लिया है मिक्सर ग्राइंडर के अंदर। उसी के साथ हम इसमें डालेंगे पानी और बिल्कुल स्मूथ चटनी होने तक हम इसे पीसेंगे। आप देखें ये कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट लग रही है। आप चाहें तो थिकनेस अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम बनाएंगे इसके लिए एक मज़ेदार तड़का। उसके लिए एक पैन में गरम करें ऑयल, फिर आप इसमें डालें राई, urad dal और उसी के साथ hing। इसे अभी हमें भुनना है ताकि जो दाल है उसमें अच्छा कलर आ जाए।
अब आप इसमें डालें करी पत्ता और उसी के साथ dried red chillies. तो देखिए बहुत ही मज़ेदार आपकी lauki ki chutney बनके तैयार है। आप इसे इंजॉय करें idli dosas और उत्तपम के साथ। अगर आपको आज की मेरी ये recipe पसंद आई है तो आपको करी लीफ चटनी भी बहुत पसंद आएगी। बहुत ही अलग है, बट ये दोनों साउथ की बहुत ही फेमस chutneys हैं। उसका लिंक भी मैं यहाँ दूंगी, आप वो भी ज़रूर चेक करें।